इस वीडियो में हम करेंगे एक्सरसाइज 5.1 के क्वेश्चन नंबर 19 से क्वेश्चन नंबर 25। तो देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है show that the function defined by g x is equal to x minus greatest integer function x is continuous at all integral points and यह ग्रेटेस्ट इंटीजर x denotes the वो सिंबल का मतलब समझाया है। अब शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले इसको हमको चेक करना है at all integral points. Okay, तो gx है x minus greatest integer function x। अगर मैं वो इंटीग्रल पॉइंट ले लेता हूं n जिस पे मुझे करनी है कैलकुलेशन, इसकी continuity चेक, तो सबसे पहले मैं फंक्शन में अगर x की जगह n पुट करता हूं तो डायरेक्ट मेरे पास आ जाएगा gn is equal to n minus bracket के अंदर n। और ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन होता क्या है? अगर आप ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के अंदर एक इंटीग्रल वैल्यू पुट कर रहे हैं, इंटीग्रल वैल्यू यानी इस टाइप की value 1 2 3 4 5 6 0 minus one minus two minus three minus four, decimal वाली वैल्यू छोड़कर, तो ये तो खुद ही जैसे आपने 4 पुट किया तो 4 के बराबर होगा, 3 पुट किया तो 3 के बराबर होगा, मतलब जो पुट किया है उसी के बराबर होगा। क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का बेसिकली काम ये होता है कि अगर इसके अंदर हमने सपोज 5.3 पुट कर दिया, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में हमने सपोज 5.3 पुट कर दिया या 5.1 पुट कर दिया लेटेस्ट से, तो ये जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू आएगी एक 5.1 से पहले कौन इंटीजर है, तो 5.1 से पहले वाला इंटीजर होता है 5, होता है कि नहीं। इसी तरीके से अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन में आपने पुट कर दिया लेटेस्ट से minus six point two, minus six point two, तो माइनस सिक्स पॉइंट टू से पहले कौन सा इंटीजर होता है, पहले यानी लेफ्ट में, लेफ्ट में माइनस सिक्स पॉइंट टू के लेफ्ट में कौन सा इंटीजर होता है बताइए सोच के। माइनस सेवन, माइनस सेवन होता है। नंबर लाइन है, यहां माइनस सिक्स है और लेफ्ट में माइनस सेवन है। अब मैंने कहा माइनस सिक्स पॉइंट टू के लेफ्ट में, यहां कहीं आएगा माइनस सिक्स पॉइंट टू, आएगा कि नहीं? तो यहां पे जो माइनस सिक्स पॉइंट टू आएगा उसके लेफ्ट में कौन है, माइनस सेवन। ऐसे ही फाइव पॉइंट वन के लेफ्ट में कौन है, फाइव। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का काम तो बेसिकली ये होता है। अगर उसमें आप सीधा इंटीजर पुट कर दोगे तो वो इंटीजर के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये इलेवेंथ में भी था, फंक्शंस में थोड़ा इसके बारे में मैंने एक बार फिर समझा दिया। तो जी एन का मतलब है यहाँ एक्स की जगह भी एन और यहाँ एक्स की जगह भी एन, एन एक इंटीजर है, तो ये बॉक्स के अंदर जो एन है वो एन के ही बराबर आ जाएगा, जैसे मैंने यहाँ पे सिखाया आपको फोर एग्जाम्पल लेकर। तो एन माइनस एन हो जाएगा जीरो। अभी इतना क्लियर हो गया।
अब बात को आगे बढ़ाते हैं। अब मैं निकालूंगा लिमिट्स, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के लिए लिमिट्स निकालूंगा, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के लिए आप लिमिट निकालेंगे दोनों तरफ से, एल एच एल से भी आर एच एल से भी। तो जब मैं एल एच एस से वैल्यू निकाल रहा हूं, एल एच एल निकाल रहा हूं, तो मैं कैसे लिखूंगा, limit x tends to N के ऊपर छोटा सा माइनस जी एक्स, और फिर इसके अंदर मैं वैल्यू पुट कर दूंगा यहां पर, इसमें एन और इसमें भी एन, ठीक बात है। अब एन के ऊपर छोटे से माइनस का एक्चुअली मतलब क्या है? एन के ऊपर छोटे से माइनस का मतलब है कि जो हम वैल्यू ले रहे हैं वो नंबर एन से थोड़ी सी कम है। इस बात को समझिएगा, एन से थोड़ी सी कम है। एन के ऊपर छोटा सा नेगेटिव निकाल लगाने का मतलब है एन से थोड़ी सी कम वैल्यू है एक्स की, ठीक है। उदाहरण के लिए अगर एन था आपका चार, तो आपके एन के ऊपर जो छोटा सा माइनस लगाया उसकी वैल्यू है three point nine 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 कुछ फाइनाइट वैल्यूज तक, लेट अस सही है, ऐसा कुछ होगा एन के ऊपर माइनस, या थोड़े और नाइन भी लगा सकते हैं। अब आप देखिए जब इसको आप ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के अंदर पुट करेंगे, इजंट it, इसको जब आप यहां पे पुट करेंगे तो ये क्या वैल्यू देगा आपको? अगर आप इसको ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के अंदर यानी बॉक्स के अंदर पुट करेंगे तो ये आपको क्या वैल्यू देगा? ये आपको वैल्यू देगा थ्री, ठीक है जी। यानी कि जब आप एन माइनस पुट करते हैं तो वैल्यू एन से एक कम आ जाती है। ऐसे अगर एन की वैल्यू पांच होती तो एन माइनस मीन्स उस एन से थोड़ा छोटा number, that is four point nine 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 to certain number of n, certain number of nines, तो वो आपका एन माइनस होता। और अगर आप उसे इसमें पुट करते four point nine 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 तो ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन उसको चार में बदल देता, पांच को चार में और चार को तीन में। यानी कोई भी एन आप इसमें पुट करेंगे एन माइनस तो वो एन माइनस वन बन जाएगा, एक कम हो जाएगा। समझ में आ गई बात? तो चार बन गया तीन, यानी चार माइनस एक बन गया, पांच बन गया चार, पांच माइनस एक चार, ऐसे कोई एन है तो वो बन जाएगा एन माइनस वन। ओके, तो अब यहां पर एन से एन कटेगा और प्लस वन आ जाएगा। अब बात करते हैं आर एच एल की। आर एच एल का मतलब है एन प्लस। तो पहले वाले एक्स में जब आप एन पुट करेंगे तो वो तो एन ही रहेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर जब इसमें आप पुट करेंगे एन प्लस तो ये चेंज हो जाएगा फिर से। अब देखिए अगर आपका एन चार है तो एन प्लस का मतलब है इस चार से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू, तो चार में थोड़ी सी बड़ी वैल्यू यानी four point ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, कुछ फाइनाइट नंबर ऑफ जीरोस और फिर वन, ठीक है। तो ये आपका एन प्लस हो गया। तो जब ये एन प्लस यहाँ पे पुट किया जाएगा 4.00001, और जब इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन निकाला जाएगा तो किसके बराबर होगा? अभी आपने सीखा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होता है। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब है इसके जस्ट लेफ्ट में कौन सा इंटीजर है, तो इसके तो जस्ट लेफ्ट में खुद एन ही है, यानी चार ही है। बात समझ में आई? और जब हमने एल एच एल निकाला था तो इसके जस्ट लेफ्ट में कौन सा इंटीजर है, तो जस्ट लेफ्ट में तो यहाँ वाला इंटीजर आ गया, यानी एन माइनस वन, जब एल एच एल निकाला था। और जब आप आर एच एल निकाल रहे हैं तो इधर वाला नंबर ले रहे हैं, तो उसके जस्ट लेफ्ट में तो एन ही है, तो 4.00001 के जस्ट लेफ्ट में कौन सा इंटीजर है, खुद 4, यानी जब आप आर एच एल निकालेंगे तो इसकी वैल्यू सिर्फ एन के ही बराबर आएगी। बात समझ में आ गई? तो एन माइनस एन हो गया जीरो। अब L H L R H L के बराबर नहीं है तो ये डिसकंटिन्यूअस हो गया किसी भी इंटीग्रल वैल्यू के लिए। ओके, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। नाउ क्वेश्चन नंबर 20 बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले मैं आपको जनरल बातें बता देता हूँ कुछ छोटी छोटी। एक्स स्क्वायर एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन हर जगह कंटिन्यूअस होते हैं। साइन एक्स कॉस एक्स ऐसे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है जो पूरे रियल नंबर्स के लिए कंटिन्यूअस होते हैं, और कांस्टेंट फंक्शन हमेशा कंटिन्यूअस होते हैं। तो कहते हैं इसकी continuity चेक कीजिए at x equal to pi. पहली बात, क्योंकि ये हर जगह कंटिन्यूअस है तो फिर स्पेशली पाई पर भी कंटिन्यूअस होंगे, ठीक है। कोई भी फंक्शंस जो कि कंटिन्यूअस है उनका सम और प्रोडक्ट हमेशा कंटिन्यूअस होता है, ध्यान रखिए। तो एक्स स्क्वायर पॉलिनोमियल है, साइन साइन फंक्शन है, ये कांस्टेंट फंक्शन है, तीनों ही कंटिन्यूअस फंक्शन है, तो इनका एडिशन सब्ट्रैक्शन सब कुछ कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। इनका एडिशन सब्ट्रैक्शन सब कुछ कंटिन्यूअस होगा। इवन मल्टीप्लिकेशन भी कंटिन्यूअस होता है, मल्टीप्लिकेशन भी कंटिन्यूअस होता है। और जो डिवीजन है that is sine by cos मान लीजिए, है कि नहीं, और जो रेसिप्रोकल्स हैं वो भी कंटिन्यूअस होते हैं अंडर द कंडीशन कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं बनना चाहिए, अदरवाइज वो कंटिन्यूअस होते हैं, ठीक है। तो one by sine, one by five, one by x और वो भी कंटिन्यूअस होंगे, बस डिनोमिनेटर जीरो ना बने उस पॉइंट को छोड़कर, उस पॉइंट को छोड़ के हर जगह कंटिन्यूअस होंगे, ठीक है। तो ये फैक्ट हम काफी यूज करेंगे अभी, इसलिए मैंने बताया। अब कहता है एक्स बराबर पाई पर continuity बताइए। तो वैसे तो ये वन मार्क्स टू मार्क्स का क्वेश्चन है, आप स्टेटमेंट में भी आंसर दे सकते हैं, अदरवाइज सिंपली एक्स की जगह यहाँ पाई पुट कर लीजिए पहले, तो pi square minus sine pi plus five, sine pi होता है जीरो, तो आंसर आ गया पाई स्क्वायर प्लस फाइव। इसी तरीके से लिमिट निकाल लीजिए, limit x tends to pi f x, तो यहाँ पर फिर से pi square minus sine pi plus five, फिर से पाई स्क्वायर प्लस फाइव, और लिमिट और फंक्शन की वैल्यू सेम होने की वजह से फंक्शन हो गया कंटिन्यूस, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 21। तो मैंने क्या बताया, साइन और कॉस दोनों हमेशा कंटिन्यूस है, तो उनका सम भी कंटिन्यूस होगा, उनका डिफरेंस भी कंटिन्यूस होगा और उनका प्रोडक्ट भी कंटिन्यूस होगा। इसमें प्रूव करने जैसा कुछ नहीं है, आप स्टेटमेंट में आंसर दे सकते हैं। If two functions are continuous then their sum, their difference, their product is also continuous. तो इसमें कोई मेहनत नहीं करनी, इतनी सब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यही ये लिखा हुआ है, सेम वही बात आपको लिखनी है। Question number 22, discuss the continuity of cosine. Cosine is continuous everywhere, हो गई डिस्कस। और कोसिकेंट क्या होता है? कोसिकेंट है वन बाय साइन, तो आप देखिएगा वन बाय साइन है, ठीक है ना, और सीकेंट है वन बाय कॉस, तो वन बाय साइन भी कंटिन्यूस होगा जैसा मैंने अभी बताया, पर उस जगह को छोड़कर जहां पर डिनोमिनेटर जीरो होता है। ऐसे ही सीकेंट है वन बाय कॉस, तो वो भी कंटिन्यूस होगा, बस उस जगह को छोड़कर जहां पर डिनोमिनेटर जीरो होता है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, अगर कोई पॉलिनोमियल फंक्शन कंटिन्यूस है तो उसका रेसिप्रोकल भी कंटिन्यूस होता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, बट डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। बात करें कोटेन की यानी कॉट की, कॉट होता है कॉस बाय साइन, और फिर से कॉस भी कंटिन्यूस साइन भी कंटिन्यूस, तो कॉस भी कंटिन्यूस साइन भी कंटिन्यूस, तो उनका डिवीजन भी कंटिन्यूस होगा, बशर्ते डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए। अब आगे बात समझ में, तो हम क्या कहेंगे, कोसाइन की तो क्या डिस्कस करनी है, it is continuous everywhere. Cosecant, cosecant is one by sine, यहाँ कहीं पर होगा, देखते हैं जल्दी से, इतना कुछ लिखने की जरूरत नहीं होती है, डायरेक्ट आप लिख सकते हैं। हम्म, so cosecant is one by sine, but sine should not be equal to zero. तो साइन जीरो कब कब होता है? साइन जीरो होता है एन पाई के लिए, राइट। साइन जीरो होता है एन पाई के लिए, जहां पर एन एक इंटीजर है। तो हम कहेंगे ये कंटिन्यूअस है हर उस जगह, हर जगह पर, हर वैल्यू एक्स के लिए, जस्ट वो एन पाई के इक्वल नहीं होनी चाहिए एक्स की वैल्यू, अदरवाइज वो कंटिन्यूअस है। तो ये डिस्कस हो गई इसकी continuity, ठीक है। इसी तरीके से जो सीकेंट है, सीकेंट होता है वन बाय कॉस, और कॉस कहाँ कहाँ जीरो हो सकता है? कॉस जीरो हो सकता है two n plus one pi by two पर, जैसे pi by two, three pi by two, minus pi by two, minus three pi by two, five pi by two, minus five pi by two, इन जगहों पर कॉस जीरो होता है। तो हम कहेंगे वो कंटिन्यूस है हर जगह पर, बस two n plus one pi by two को छोड़कर, ठीक है। तो ये वो वैल्यू है जहां पे कॉस जीरो हो सकता था, डिनोमिनेटर जीरो हो सकता था। कॉट की बात करें, कॉट कहाँ कहाँ पर कंटिन्यूस होगा, तो कॉट के अपॉन में भी साइन एक्स आ रहा है, तो डिनोमिनेटर जीरो नहीं कहां पर होगा साइन एक्स का, साइन एक्स का वैल्यू जीरो नहीं होता है और साइन एक्स की वैल्यू जीरो होती है सिर्फ एन पाई पर, सही है कि नहीं? साइन एक्स की वैल्यू जीरो होती है सिर्फ एन पाई पर, अदरवाइज तो साइन एक्स जीरो नहीं होता। तो ये हर जगह पर कंटिन्यूस होगा, जस्ट एक्स बरा एक्स एन पाई के बराबर नहीं होना चाहिए। तो कॉमन सेंस की बातें हैं, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। तो ये क्वेश्चन आप एक्चुअल में शुरू होते हैं, अभी तक तो डिस्कशन टाइप के क्वेश्चन चल रहे थे।
Find the point of discontinuity for this function. तो ऐसे क्वेश्चन हमने पहले भी देखे हैं, हम फिर से देख रहे हैं। कभी भी आपको पॉइंट ऑफ डिसकंटिन्यूटी देखना है, सबसे पहले ये लाइन बना दीजिए और ये जीरो लिख देते हैं हम यहाँ पर, और जीरो के लेफ्ट में फंक्शन की वैल्यू है sine x upon x, sine x upon x, और राइट में वैल्यू है एक्स प्लस वन। तो जीरो के लेफ्ट में साइन एक्स अपॉन एक्स और राइट में एक्स प्लस वन। तो अब हम सी की वैल्यू लेंगे, पहले सी की वैल्यू ली जाएगी यहाँ पर, ये प्रीवियस वीडियोस में हमने बताया पहले। तो जब सी की वैल्यू यहाँ पर ली जाएगी तो इसके लिए आप लिमिट निकालेंगे तो इस फंक्शन का यूज करेंगे, और डायरेक्ट वैल्यू भी पुट करेंगे तो इसी फंक्शन का यूज करेंगे, ठीक है। तो जब हम लिमिट निकालेंगे तो हम लिखेंगे limit x tends to c, limit x tends to c and sine x upon x. तो जब एक्स की जगह सी पुट करोगे आ जाएगा साइन सी अपॉन सी। और जब डायरेक्ट वैल्यू भी फंक्शन की निकालते हैं एफ सी, तो भी यहाँ डायरेक्ट सी पुट करेंगे तो साइन सी अपॉन सी, तो आ जाएगा हमारा एफ सी, राइट। दोनों इक्वल हैं तो इस पॉइंट पर कंटिन्यूस है, तो यहाँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर एक केस ले लीजिए सी जब जीरो से बड़ा हो, तो एक केस है जब सी जीरो से छोटा हो, एक केस जब सी जीरो से बड़ा हो। तो जब सी जीरो से बड़ा है तो हमको सिर्फ इसी इसी फंक्शन को देखना है, क्योंकि इधर जो भी सी है उनके लिए फंक्शन की वैल्यू ये है। तो फिर से जब आप लिमिट निकालेंगे इसके लिए तो ये फंक्शन यूज होगा limit x tends to c x plus one, दिखा देते हैं आपको, limit x tends to c x plus one और एक्स की जगह सी पुट कर दीजिए तो सी प्लस वन। सेकेंडली इस फंक्शन की वैल्यू एक्स प्लस वन है ही, f x is equal to x plus one है ही, तो एफ सी क्या होगा, सी प्लस वन होगा, सही बात है, और दोनों इक्वल हैं, हो गया। तो आप थोड़ा सा डिफिकल्ट पार्ट ये है कि जब सी की वैल्यू जीरो होगी तब क्या होगा। ये डिफिकल्ट इसलिए हो जाता है क्योंकि जीरो के जस्ट लेफ्ट में फंक्शन की वैल्यू अलग है और जीरो के जस्ट राइट में अलग है। यहाँ साइन एक्स अपॉन एक्स है, यहाँ एक्स प्लस वन है, तो इस केस में इसका एल एच एल और आर एच एल दोनों निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो एल एच एल में ये फंक्शन लेना पड़ेगा साइन एक्स अपॉन एक्स और आर एच एल में ये फंक्शन। तो देख लेते हैं यहाँ पर केस थ्री। तो अभी फोकस कीजिए आप एल एच एल पे। एल एच एल लिया हमने, limit x tends to zero minus f x और लेफ्ट वाली वैल्यू ले ली साइन एक्स अपॉन एक्स, और ये sine x upon x limit x tends to zero तो वन होता है, चाहे एल एच एल हो चाहे आर एच एल हो, तो उसकी वैल्यू हो गई वन। आर एच एल में लिया हमने राइट साइड वाली वैल्यू एक्स प्लस वन और उसमें भी जब एक्स की जगह जीरो पुट किया तो लिमिट आ जाएगा वन। तो L H L R H L बराबर है, और फंक्शन की वैल्यू क्या है एट एक्स बराबर जीरो, ये भी देख लेते हैं। तो जब एक्स की वैल्यू बराबर थी जीरो के, यहाँ पे देखिए, तो फंक्शन की वैल्यू थी एक्स प्लस वन, ठीक है नहीं। तो फंक्शन की वैल्यू जीरो पर कितनी हो जाएगी, zero plus one that is one. ये बात भी समझ में आ गई, ये रही वैल्यू फंक्शन की। जब ये L H L R H L और ये सब बराबर आ गया फंक्शन की वैल्यू, यानी फंक्शन कंटिन्यूस है, ये फंक्शन हर जगह कंटिन्यूस था, कहीं पर भी इसमें डिसकंटिन्यूटी नहीं थी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ।
तो क्वेश्चन नंबर 24 में कहता है कि जब x zero के इक्वल नहीं है तो फंक्शन की वैल्यू है x square sine one by x, और जब x zero के इक्वल है तो फंक्शन की वैल्यू है जीरो। ठीक है, डिटरमाइन कीजिए कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है। तो ठीक है, फिर से हम एक नंबर लाइन बनाते हैं, और जब फंक्शन, जब x की वैल्यू जीरो है तो फंक्शन की वैल्यू जीरो है, और जब x की वैल्यू जीरो नहीं है, जीरो नहीं है यानी नेगेटिव हो, हो सकती है, पॉजिटिव हो सकती है। भाई तीन ही तरीके के नंबर है, या तो जीरो होगा, या तो नेगेटिव होगा, या तो पॉजिटिव होगा। अब वो कहता है जीरो नहीं है, क्वेश्चन कहता है जीरो नहीं है, यानी x नेगेटिव है या पॉजिटिव है। तो x नेगेटिव होने पर भी फंक्शन की value x square sine one by x है, x square sine one by x, ठीक है। और x पॉजिटिव होने पर भी वैल्यू यही है, दोनों केस में यही वैल्यू है, x square sine one by x, यही वैल्यू यहाँ पर भी है, ठीक है। तो पहले हम जब c जीरो नहीं है उसके लिए लिमिट निकाल लेते हैं, यानी चाहे ये केस ले लो चाहे ये केस ले लो, ठीक है, एक ही बारी में कर देंगे उसे। तो limit x tends to c f x, और एफ एक्स की वैल्यू क्या है, मैंने कहा x square sine one by x है, इधर भी और इधर भी, तो वो लिख दिया हमने। और L H L R H L की आवश्यकता नहीं होती इन रीजन्स के लिए, हम पहले भी देख चुके हैं। सिंपली आप x की जगह c पुट कीजिए, c square sine one by c आ जाएगा। और अगर डायरेक्ट भी आप एफ सी निकालना चाहते हैं, एफ एक्स तो आपका यही है x square sine one by x, direct आप एफ सी निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर x की जगह c पुट कीजिए, c square sine one by c, ठीक है ना। इसमें तो कोई ज़्यादा मैथ्स लगाने की जरूरत नहीं है, जस्ट डायरेक्ट वैल्यू पुट किए, दोनों इक्वल आए यानी कि इधर और इधर कंटिन्यूस है। तो मेन इशू है जीरो पर क्या होगा, जब c बराबर जीरो है तो उस केस में क्या होगा, ठीक है, केस टू। तो जब c जीरो है तो उस केस में क्या होगा, तो पहले हमने निकाली left hand limit, left hand limit, limit x tends to zero minus function, और यहाँ x की जगह हम चाहते तो हैं कि जीरो माइनस पुट कर लें, पर अभी कर नहीं सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि अगर आपने यहाँ पर जीरो पुट कर दिया और यहाँ पर भी जीरो पुट कर दिया तो साइन वन बाय जीरो तो साइन इन्फिनिटी हो जाएगा, जिसकी वैल्यू हमको कुछ अता पता नहीं है कि नहीं। तो कैसे होगा, आप देखिए काम होगा कैसे। सबसे पहले हमने कहा कि साइन कोई भी यहाँ पर एंगल है या कोई रेडियन वैल्यू है, साइन, साइन ए, तो साइन ए हमेशा माइनस वन से वन तक की वैल्यू ही ले सकता है, ना साइन ए कभी वन से बड़ा हो सकता है, ना साइन ए कभी माइनस वन से छोटा हो सकता है। तो साइन ए की वैल्यू माइनस वन से वन तक ही कुछ होगी हमेशा, ठीक है। तो ये तो बेसिक बात है। और अगर साइन ए की वैल्यू हमको पता है कि माइनस वन से वन तक है और मैं इसको पूरा एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दूं तो यहाँ आ जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ आ जाएगा एक्स स्क्वायर, देख सकते हैं यहाँ पर आ गया कि नहीं।
तो यहाँ तक हो गया, इधर भी एक्स स्क्वायर आ जाएगा, लिख देता हूं मैं एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब हमें निकालनी है इसकी लिमिट की वैल्यू, तो यहां पर भी लिमिट लगा दीजिए, यहां पर भी लिमिट लगा दीजिए, यहां पर भी लिमिट लगा दीजिए। देखिए ये वाला स्टेप, ठीक है। अब limit x tends to zero this thing किसके बराबर होगा, तो यहाँ एक्स की जगह जीरो पुट करना है तो जीरो के बराबर होगा। यहाँ पर भी limit x tends to zero x square किसके बराबर होगा, यहाँ जीरो पुट करना है तो जीरो के बराबर होगा। तो इधर इसकी तो वैल्यू हमें फाइंड ही करनी है, इधर मैंने वैल्यू पुट नहीं की, तो मुझे क्या पता चला कि इसकी वैल्यू जीरो के बराबर या जीरो से बड़ी और जीरो के बराबर या जीरो से छोटी है। तो ये सैंडविच हो गया इनके बीच में, फंस गया है ना। तो जीरो के बराबर जीरो से बड़ी, जीरो के बराबर जीरो से छोटी, हंड्रेड परसेंट वो वैल्यू जीरो ही हो सकती है, और कोई तो नंबर पॉसिबल ही नहीं है ऐसा, यानी कि इसकी वैल्यू जीरो ही है। दूसरी बात, कॉमन सेंस से बोले तो साइन की कोई भी वैल्यू होगी तो वो एक फाइनाइट नंबर ही होगा, कोई माइनस वन से लेकर वन तक के बीच में कोई फाइनाइट वैल्यू, इजंट it. और वो जब कोई फाइनाइट वैल्यू जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो आंसर तो जीरो ही आना चाहिए। तो लॉजिकली जाए तो ऐसे जाएंगे और प्रॉपरली करें तो वो तो करके दिखाई दिया हमने आपको, ठीक है जी। तो इसकी वैल्यू जीरो है, इसकी लिमिट जीरो है। बात समझ में आई? तो चाहे एल एच एल निकालो तो भी यही है, आर एच एल निकालो तो भी यही है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है। हम कहेंगे सिमिलरली आर एच एल भी जीरो। तो जब लेफ्ट हैंड लिमिट भी जीरो, राइट हैंड लिमिट भी जीरो और x बराबर जीरो पर तो फंक्शन की वैल्यू थी ही जीरो, तो यानी कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है। बात समझ में आ गई? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, और कुछ नया भी करने को इसमें मिलता है, वरना एक ही जैसी चीजें हैं। लास्ट क्वेश्चन देख रहे हैं इस वीडियो का। Examine the continuity of f where f is defined by this. Okay, इसकी continuity चेक करनी है। वैसा ही क्वेश्चन है, x not equal to zero और x is equal to zero वाला। हम्म? तो नंबर लाइन बनाएंगे, जब जीरो है तो वैल्यू वन है, और जब जीरो नहीं है यानी लेफ्ट में और राइट में तो फंक्शन की value sin x minus cos x है। तो सेम प्रोसीजर से कर लेते हैं। केस वन, जब c जीरो नहीं है तो फंक्शन की वैल्यू क्या है, sin x minus cos x है, तो एफ सी कितना हो जाएगा, sin c minus cos c हो जाएगा। अब ये तो समझ आ ही गया होगा। इसी तरीके से limit x tends to c कितना हो जाएगा, वो भी sin c minus cos c हो जाएगा। अब तक तो तजुर्बा हो गया होगा। अब L H L R H L हो गए दोनों बराबर, sorry L H L R H L बोला मैंने, लिमिट और फंक्शन हो गए दोनों बराबर। इतनी बात क्लियर हो गई। अब केस टू लेते हैं, जब c बराबर जीरो के होगा, तो जब c बराबर जीरो के है तो उसका एल एच एल भी इसी पे निकलेगा, आर एच एल भी इसी पे निकलेगा। तो क्या बड़ी बात है, मैं तो ये कह रहा हूं एल एच एल निकलेगा तो sine zero minus cos zero, और आर एच एल निकलेगा तो भी sine zero minus cos zero, यही तो होगा।
देख लेते हैं यहाँ पे। Sine zero minus cos zero, sine zero minus cos zero, L H L पे भी आर एच एल पे भी। साइन जीरो होता है जीरो, कॉस जीरो होता है वन, इस पे भी sine zero zero cos zero one, तो दोनों का आंसर आया minus one. L H L R H L दोनों माइनस वन के बराबर है। और x बराबर जीरो पर फंक्शन की वैल्यू क्या है, वन है, तो ये तो गड़बड़ हो गई, लिमिट और फंक्शन की वैल्यू सेम नहीं है तो फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं होगा। ग्राफिकली अगर बात करें, यहीं पे कर लें, तो मान लिया जाए ये x है और ये y एक्सिस है, ठीक है, तो L H L minus one है, यानी लेफ्ट साइड से, लेफ्ट साइड से ये जीरो है, और इसको थोड़ा सा ठीक है, तो लेफ्ट साइड से जब फंक्शन आया तो जीरो पर उसकी वैल्यू हो गई माइनस वन, ठीक है, ये माइनस वन है, ये वैल्यू, ये वैल्यू। और राइट साइड से भी जब फंक्शन आया तो उसकी भी वैल्यू हो गई माइनस वन, लेफ्ट वाले की भी और राइट वाले की। और जो ये बीच में होल था, अब ये अगर भर देता एफ सी या एफ जीरो तो कंटिन्यूस हो जाता, पर एफ जीरो पर फंक्शन की वैल्यू हो गई वन, यानी कि यहां कहीं पर, यानी कि वो होल नहीं भर पाया ये वाला, तो कंटिन्यूस नहीं हुआ, बीच में होल रह गया। तो इसी के साथ ये वीडियो भी फिनिश होता है जिसमें हमने 25 तक के क्वेश्चन कर लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के क्वेश्चन करेंगे। Thank you.